अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत की मौत को छह महीने से ज्यादा गुजर चुके हैं, लेकिन अभी भी एक्टर के फैन उनके लिए न्याय की मांग कर रहे हैं। आपको बता दें कि अभिनेता सुशांत सिंह ने आत्महत्या की थी। उनकी आत्महत्या के बाद काफी खलबली भी मच गई थी, जो मामला अभी तक चल रहा है। इस एक केस की वजह से कई और जिंदगियों पर गहरा असर पड़ा है। ऐसे ही एक कलाकार हैं रिया चक्रवर्ती, जिन्हें शुरुआती समय में इस केस में मुख्य आरोपी बताया गया था। सुशांत के परिवार ने रिया के खिलाफ मुकदमा भी दर्ज करवाया था और उन पर धोखाधड़ी का आरोप भी लगाया था। लेकिन मामला जब सीबीआई के पास पहुंचा तो ये केस पूरी तरह से बदल गया और रिया को ड्रग केस में दोषी बताया गया। अब ड्रग केस में रिया को बेल जरूर मिल गई है, लेकिन उनका फिल्मी करियर चौपट हो चुका है। जिस अभिनेत्री को सोनाली केबल जैसी अच्छी फिल्म के लिए जाना जाता है, जब उनके पास कोई बड़ी फिल्म नहीं है, एक केस ने उनके बॉलीवुड करियर पर फुल स्टॉप लगा दिया है। पहले ऐसी खबरें आई थी कि रिया रूमी जाफरी की एक फिल्म में नजर आने वाली है, लेकिन खुद रूमी ने इसे अफवाह बता दिया। ऐसे में रिया चक्रवर्ती के पास ना 2020 में कोई काम था और ना ही 2021 में मिलने के आसार नजर आ रहे हैं। हाँ, ये जरूर है कि उनके पास एक फिल्म जरूर है जिस पर लंबे समय से काम चल रहा है। बताते चले कि रिया चक्रवर्ती अमिताभ बच्चन संग उनकी फिल्म चेहरे में नजर आने वाली है, लेकिन इसे भी रिया का कोई नया प्रोजेक्ट नहीं कहा जा सकता क्योंकि इस पर काम पहले से चल रहा है। ऐसे में सुशांत केस की वजह से रिया के बॉलीवुड करियर को बहुत नुकसान हुआ है, यह कहा जाएगा तो कुछ गलत नहीं होगा। मेकर सब उन्हें फिल्मों में साइन करने से झिझक रहे हैं। वहीं खुद रिया भी अपने आप को लाइमलाइट से दूर रख रही है। अब 2021 में एक्ट्रेस की बड़े पर्दे पर वापसी कैसे होती है, ये अपने आप में एक बड़ा सवाल है। अभी के लिए रिया चक्रवर्ती को सोशल मीडिया पर भी ट्रोल किया जा रहा है। उनकी निजी जिंदगी भी काफी उतार चढ़ाव वाली दिख रही है। बताते चले कि सुशांत सिंह ने आत्महत्या की थी। उनकी आत्महत्या के बाद यह खलबली मची हुई है। उनके चाहने वालों को भी यह झटका लगा हुआ है। वह छोटे और बड़े पर्दे पर अपनी छाप छोड़ चुके थे। लोग उनके अभिनय को पसंद भी करने लगे थे। एक्टर सुशांत सिंह राजपूत की मौत को छह महीने से ज्यादा गुजर चुके हैं, लेकिन अभी भी एक्टर के फैन उनके लिए न्याय की मांग लगातार कर रहे हैं।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.